हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं प्रोटीन पाउडर। तो यहाँ पे देखिए हमने ढेर सारा प्रोटीन पाउडर बनाया है। तो आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं दो महीने तक, दो तीन महीने तक। तो यहाँ पे हमने एक से डेढ़ महीने के लिए इसको बनाया है। तो प्रोटीन पाउडर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सर्दी हो या गर्मी हो, आप कभी भी इसको बना करके पी सकते हैं। सर्दियों के मौसम में तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, शरीर हमेशा सुस्त रहता है, तो आप इसको पीजिए। महीने में, महीने भर एक बार पी करके देखिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। असर आपको पीने के बाद ही दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमने अलसी, जिसको तीसी हम लोग बोलते हैं, उसको फैलाया है। फिर यहाँ पे सौंफ है, बादाम है, काजू है और साथ में है चना, भुना हुआ चना है ये। तो यहाँ पे भुना हुआ चना है, फैला दिए हैं। और फिर यहाँ बगल में हमने अखरोट डाल दिया है। सभी चीज़ों को हम छत पे एक चादर पे फैला देते हैं। यहाँ पे मखाने हैं और साथ में है अंजीर। तो अंजीर तो बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। तो इन सभी चीज़ों को हमने इसके अंदर थोड़ा मॉइस्चर होता है, उसको सुखाने के लिए हमने छत पे इसको दो से ढाई घंटे तक फैला रखा है कड़ी धूप में। तो आप चाहें तो इन सभी को हल्का सा ड्राई रोस्ट करके भी पीस सकते हैं मिक्सी जार में या कूट के, कैसे भी आपको बनाना हो, चॉइस आपकी है, जैसे भी आप बनाएं। तो यहाँ पे देखिए ढाई घंटे बाद सभी चीज़ों को हम नीचे उतार लाए हैं। तो यहाँ पे अभी थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी हम दिखा रहे हैं आप लोग को। तो यहाँ पे देखिए तीसी है, जिसको अलसी का बीज भी कहा जाता है, अलसी कहा जाता है। यहाँ पे है बादाम, तो बादाम तो ऐसे ही बहुत फ़ायदेमंद है हमारे दिमाग के लिए। यहाँ पे है काजू, तो काजू खाने से हार्ट की प्रॉब्लम या आँखों की रोशनी बहुत अच्छी बनी रहती है। यहाँ पे है भुना हुआ चना, फिर है सौंफ। सौंफ तो सौंफ तो पाचन तंत्र को हमारे दुरुस्त रखता है। यहाँ पर है अंजीर। तो सभी चीज़ों को हम एक साथ नीचे उतार लाए हैं। यहाँ पे है मखाने। मखाने तो बहुत ही हेल्दी होते हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। मखाने का यूज़ तो हमें डेली करना चाहिए दूध के साथ, या वैसे भी आप भून करके खा सकते हैं। तो चलिए इसको हम पीसते हैं। तो इसको हम मिक्सी जार में पीस रहे हैं। तो यहाँ पे बड़ा वाला जार मेरा ख़राब था तो मैं छोटी वाली मिक्सी जार में दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे हम लेते हैं काजू सबसे पहले और चलाते हैं मिक्सी जार को। इसको पीस लेते हैं थोड़ा थोड़ा प्लस प्लस मोड में कर करके हम चलाएंगे, नहीं तो जो काजू हों गीले हो जाएंगे। तो यहाँ पे इसको हम देखिए पीस लिए हैं। तो आप चाहे तो दरदरा भी रख सकते हैं या बहुत फाइन पेस्ट भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे इसको बहुत ही अच्छी तरह से बिल्कुल बारीक हमने पीस रखा है, दरदरा नहीं रखा है। इसको चला करके आप पीस लीजिए। फिर काजू को हम डालते हैं थाली में। तो यहाँ पे काजू जो है पीस गई है बिल्कुल बढ़िया तरीके से, दो मिनट के अंदर ही। बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता है। अगर कूट के आप बनाते हैं तो काफ़ी समय लगता है। और फिर लेते हैं बादाम, और बादाम को भी हम पीस लेते हैं। जैसे हमने काजू को पीस रखा था तो एक साथ देखिए बादाम को भी हमने पीस लिया है। फिर इसी मिक्सी जार में हम डालते हैं तीसी को डालेंगे। तो यहाँ पे एक दो बादाम जो नहीं पीसे हुए थे उनको वापस से हम मिक्सी जार में डाल दे रहे हैं। और ऐसे भी आप लोग भी चेक कर लिया करिए, या तो आप चाहे तो जो झन्नी होती है आटा छानने वाली उससे भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम चना लिए हैं, तो चने के जो छिलके थे उसको थोड़ा बहुत हटा दिए हैं और जो लगे हुए थे उसको हमने वैसे ही रहने दिया है। चने को भी हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पे चना भी हमारा पीस करके रेडी हो गया है। इसको भी हम इसी चीज़ में डालते जाते हैं, थाली में, बड़ी सी थाली या किसी चीज़ में आप डालते जाइए। और फिर इसमें हम डालेंगे तीसी, अलसी के बीज। ये तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये फाइबर, प्रोटीन, विटामिन और ब्लड प्रेशर में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तीसी का तो यूज हमें वैसे भी आप भून करके खा सकते हैं या दूध में भी पी सकते हैं। बहुत ही हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित करता है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो तीसी को आप अगर दरदरा पीस के डालेंगे ना तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा दूध में अगर आप पियेंगे। आपकी चॉइस है, आप चाहें तो इसको बिल्कुल बारीक भी पीस सकते हैं, बिल्कुल फाइन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमने जो सौंफ था उसको भी डाल दिया है। तो सौंफ तो हमारे पाचन तंत्र को नियंत्रित करता है और डाइजेशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पे है अखरोट। अखरोट जो है वो ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है, मस्तिष्क मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें विटामिन और मिनरल, आयरन, जिंक बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। तो यहाँ पे हमने अखरोट को भी पीस लिया। यहाँ पे देखिए अखरोट में बहुत ज़्यादा ऑयल होता है, तो जैसे थोड़ा सा गीला गीला हो गया है तो इसको हम थोड़ा तोड़ दे रहे हैं, तोड़ क्या दे रहे हैं, मसल दे रहे हैं हाथों से। फिर हम पीसते हैं मखाने। तो मखाने को भी हम मिक्सी जार में डाल करके थोड़ा थोड़ा पीस लेंगे। तो मखाना जो है बहुत ही हेल्दी सुपर फ़ूड माना जाता है, जिसमें प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे कई गुणों से भरपूर होता है और हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। और यहाँ पे हमने लिया है अंजीर। अंजीर खाने से सभी लोग बोलते हैं कि हड्डियाँ बहुत मजबूत होती हैं, ये कैंसर के खतरे से भी बचाता है। तो अंजीर तो आप लोग को खाना ही चाहिए। <laughs> एक कहावत आप लोग सुनी होगी, जो खाता है अंजीर तोड़ देता है जंजीर। तो यहाँ पे देखिए मिक्सी जार में अंजीर को हम पीस ही नहीं पाए, मिक्सी जार ही हमारी ख़राब हो गई। और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइट होता है तो इसको हम बाद में पीसते हैं अभी किसी तरह से। यहाँ पे देखिए हमने ली है धागे वाली मिश्री। आप चीनी का यूज़ मत करिए जब भी बनाइए, धागे वाली मिश्री लीजिए तो ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, या वैसे भी मिश्री आप ले सकते हैं। तो मिश्री में आयरन बहुत ज़्यादा पाया जाता है धागे वाले में। ये पाचन और पाचन से जुड़ी समस्याओं को दूर करता है। और हमारे शरीर में अगर गर्मियों में आप मिश्री खाते हैं ना गर्मियों में, तो ये बहुत ज़्यादा ठंडक देती है। तो यहाँ पे देखिए आप चाहे तो मिक्सी जार में पीस सकते हैं, मेरा जार ही ख़राब हो गया तो इसको हम बड़े से जो होता है खुननी बोलते हैं इसको, उसी में हम लोग खून रहे हैं और इसको हम झन्नी से, आटा चालने वाली छन्नी से चालते जाएंगे। और इसको बस तीन चार बार करने में अच्छी तरह से।
सही हो गया है। तो यहाँ पे देखिए इसका धागा भी निकल गया है। तो आप लोग जैसे भी आप लोग को सही लगे आप लोग कर लीजिए। ये दो चीज़ पीसने में तो हमें बहुत सारी दिक्कत, दिक्कतों का सामना करना पड़ा, मिश्री और ये जो है अंजीर को। तो इसको करने में हमें कम से कम एक घंटे लग गए। तो यहाँ पे इसको हम मिक्सी जार में डाल रहे थे कि देखते हैं चलता है कि नहीं, नहीं चला था। फिर इसको हम कूट करके अच्छी तरह से पीस लिए हैं मिश्री को। और यहाँ पे देखिए बन करके रेडी हो गया हमारा super healthy protein powder, iron calcium से भरपूर, जो कि हमारी हड्डियों को, हमारे शरीर को चुस्त दुरुस्त रखने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे सभी चीज़ों को डालने के बाद जो हमने मिश्री पीस रखी थी उसको भी हम डाल देते हैं। फिर सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। बहुत ज़रूरी है कि सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिला लें एक साथ, क्योंकि इसको मिलाने के बाद ही हम इसको डिब्बे में रखेंगे तो सभी चीज़ें मिले रहेंगी तभी सही रहेगा, केवल दूध में डाल के पीना रहेगा। तो अब इसमें हम डालते हैं अंजीर। तो अंजीर को हम बड़ी सी खुननी में ही खूने हैं, लेकिन वो जो है कि बारीक नहीं होता है, चिपक चिपक जाता है, तो बहुत दिक्कत होता है उसको पीसने में। पीसा ही नहीं, एक बार हम पहले बनाए थे तो मिक्सी जार में उसको पीस लिए थे, पीस भी गया था, लेकिन इस बार नहीं पीसा। तो देखिए जो अखरोट है ना, वैसे ही गीला गीला था, तो उसको हाथ से तोड़ करके हम फैला रहे हैं सभी में, मतलब सही से हो जाए, मिक्स हो जाए। और यहाँ पे अंजीर देखिए, इसको कूटने के बाद चिपक गया है गुड़ की तरह बिल्कुल, और सही हुआ भी नहीं, बिल्कुल चिपक गया था। तो अगर बड़ा वाला मिक्सी जार होता तो उसमें ये पीस जाता। तो आप लोग ज़्यादातर इसको पीस करके ही डालिए, ऐसे नहीं सही होता है। अब इसको देखिए हम हाथों से छुड़ा करके सभी प्रोटीन पाउडर मिला रहे हैं, इसको और भी छोटा कर रहे हैं ताकि सभी चीज़ों मिक्स हो जाए। क्या होता है कि इसको डालने के बाद बस कूच के खाना पड़ेगा, अगर पीस जाता तो ज़्यादा सही रहता है, दूध में डालने के बाद हम लोग पी जाते, लेकिन ये छोटा-छोटा हो गया था, क्या करें दिक्कत ही हो गया। तो बस इनको हम मिक्स कर लेते हैं और जहाँ तक हो सका हाथों से मसल करके इसको हम सभी प्रोटीन पाउडर मिलाने की कोशिश किए हैं, लेकिन फिर भी इसका छोटा-छोटा जो टुकड़ा है ना वो रह गई, रह ही गया था और बहुत अच्छा नहीं पिसा था, बहुत दिक्कत हुआ। अंजीर फ़ायदेमंद तो है लेकिन बहुत दिक्कत कर रहा था। फिर इसको हम भर लेते हैं डिब्बे में। तो आप डिब्बे में, बड़े से डिब्बे में या किसी चीज़ में भर लीजिए और एक से दो महीने तक स्टोर भी कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए लेते हैं एक गिलास दूध, आप लोग को मैं दिखा रही हूँ, और बस एक चम्मच इसको हम लोग डाल देते हैं। तो लीजिए, सेहत से भरपूर हेल्दी और प्रोटीन पाउडर बन करके रेडी हो गया है। तो आप लोग ज़रूर प्रोटीन पाउडर बनाएं और सर्दियों में एंजॉय करें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट करें।